रूस यूक्रेन जंग में दोनों इपक्ष जीत का दावा कर रहे हैं लेकिन अब यूक्रेन ने एक ऐसा दावा किया जिसका जवाब रूस नहीं दे पारा इदर वार जोन से आरही रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि कुस्ट्रक में इतने जादा सैनिक मारे जा चुके हैं कि जंग करने के लिए सैनिकों की भारी कमी है जबकि दूसरी तरफ पुतिन ने ऐलान कर दिया है कि कुस्ट्रक में यूक्रेन का पूरा वार प्लान रूस ने चौपट कर दिया है पुतिन पर भारी सितंबर युद्ध क्या 923 दिन से चल रही रूस यूक्रेन जंग में रूस के 6,20,000 से ज्यादा सैनिक मारे जा चुके हैं यूक्रेनी सेना के इन दावों पर भले ही रूस ने चुपपी सादली हो लेकिन एक बात तो तैह है कि सितंबर महीने में रूस यूक्रेन जंग पिछले 4 महीने की सबसे बड़ी और खूनी जंग सावित होने जा रही है 6 अगस 2024 को अचानक रूस के कुर्सक में यूक्रेनी सैनिकों के भीशन हमले शुरू हुए उसके बाद से अब तक लगबग एक महीने की जंग में कुर्सक का इलाका लाशों से लबालब भर चुका है हालात यह हो गए हैं कि एक तरफ जैलेंस की दावा कर रहे हैं कि उन्होंने रूस में घुसकर कुर्सक पर कबजा कर लिया है तो वहीं दूसरी तरफ पुतिन डंके की छोट पर कह रहे हैं कि उक्रेन को कुर्सक पर हमला करना बेहत भारी पढ़ चुका है और अब रूस, पॉक्रोसक और कुर्सक में युक्रेनी सेना को रौंधते हुए हर दिन एक से दो वर किलोमेटर इलाके पर कबजा करती जा रही है पुतिन के इन दावों के बावजूद अब युक्रेनी सेना ने ऐसा दावा किया है जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है जरह इस एनिमेशन के जरिये देखिए युक्रेनी सेना पोक्रोस्क कुर्स्क में रूसी सेना पर क्या दावा कर रही है। रूस के 1390 से ज्यादा सेनिक सिर्फ 3 सितंबर को मारे गए 1390 रूसी सेनिकों का एक दिन में मारे जाना वाकई रूस के खिलाफ बड़ी जीत है। या कि शोद्या, पो कोजनी चास्तिनी फ्रॉंट, प्रेद्मेटनी सेनिकों कर रही है। पुतिन को हराना ना मुम्किन है। वहीं दूसरी तरफ राश्टपती पुतिन ने साफ कहा है कि कुर्स पर हमला करना युक्रेन को बेहत भारी पड़ चुपा है। रूस के राश्टपती पुतिन ने पूरवी रूसी शहर वलादिवोस्तोक में कुर्स जंग पर बड़ा दावा किया है। पुतिन ने दोटूक कहा है कि युक्रेन का पुर्स काकरमन पूरी तरह से फेल हो गया है। पुतिन ने पूरिया है। शच्छा, सब्चा, भीप पूरी तरह से घ गर है। नेशनलों पराजेने फर्मिरवानें सेमी मेहानिजिरोवने द्वोख येगर्सकिग वज़ोज्टना दिसंट श्टूर्मावोई ब्रिगाद वरुजोने सिल उक्राइन, द्वोख ब्रिगाद टिर अबरोने इश्टूर्मावई ब्रिगादे लुद नाशनलने पलीक्स उक पर रूस कपसा कर चुका है वो जंग जीतने के दावे कैसे कर रहा है हम आपको दिखाते हैं इस वक्त युक्रेनी सेना रूसी सेना की तबाही पर और क्या बड़े दावे कर रही है युक्रेन की राजधानी कीव में मौजूद राश्ट्रपती दफ्तर के दावों के पिछले चार महीने की जंग रूस पर बेहत भारी पड़ी है मई से सितंबर तक रूस के न सिर्फ हजारों सैनिक मरे हैं बलकि रूसी सेना का तोभाना बखतर बंच और भारी हत्यारों की भारी तबाही हुई है जहां अकेले 3 सितंबर के दिन ही 1390 रूसी सैनिक मरे हैं तो अब तक युक्रेनी दावों के मताबिक 6,20,350 रूसी सैनिक मरे जा चुके हैं युक्रेन के रक्षा मंतराले का दावा है कि 3 सितंबर को रूस के साथ टैंक 27 बखतर बंद लडाकु वाहन 30 तोब खाने प्रणाली 43 UAV 35 वाहन और इंधन टैंक तबाह हुए हैं जबकि 923 दिन की जंग में रूस के अब तक 17,694 तोब खाने सिस्टम और 8,618 टैंकों को युक्रेनी सेना ने बरबाद कर दिया हैं युक्रेनी सेना का दावा है कि अकेले जॉलाई 2024 में रूस के 1520 तोब खाने तबाह हुए हैं जबकि अगस्त में रूस के 1517 टैंक तोप और बखतर बरबाद किये गए हैं जब खाने जब को में बाकर फिन नाप्राइमक नाइब श्तुर्मिफ ने परस्त तक और ना करमातोर्स्कमू तोरेज़्कमू कूपिन्स्कमू नाप्यमक अधिजिए 200 नी बाई श्चोड़ बोवा पो व्स्यों फ्रॉंट इना वजलवीशे जारस जब खाने जब खाने जब को मक्समानिक फ्रॉंट तर्विट पविदात नफसी रुसी की उदार इधर वार जोन से आ रहे ही रिपोर्ट के मताबिक पिछले 11 दिनों में युक्रेणी सेना को बहरी नुकसान उठाना पड़ा है हम आपको रूस और युक्रेण के टॉप कमांडरों के जरिये दिखाने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे जीत के दावे करने वाला युक्रेण पिछले 11 दिनों में रूस से बुरी तरह से हार रहा है